हेलो डियर स्टूडेंट, इसके पहले हमने कॉपर की, कॉपर के बारे में पढ़ा था। आज हम ब्रॉन्ज के बारे यानी कांसे के बारे में स्टडी करेंगे। कांसा जिसमें कॉपर और टीन के अलॉय होते हैं, जिसमें अल्प मात्रा में अन्य तत्व निकल और लेड होते हैं। टीन ब्रॉन्ज जिसमें जिंक होता है और गन मेटल कहलाता है। गन मेटल के गुण ब्रॉन्ज के गुण से मिलते जुलते हैं, लेकिन गन मेटल में बेहतर कास्टेबिलिटी होती है। ब्रॉन्ज के प्रकार: phosphorus bronze, silicon bronze, gun metal, copper रांगा, manganese bronze, aluminium bronze. सबसे पहले फास्फोरस ब्रॉन्ज। यह टीन ब्रॉन्ज में जिनमें पॉइंट वन परसेंट से वन परसेंट फास्फोरस मिला देते हैं, तब यह फास्फोरस ब्रॉन्ज बन जाता है। इस धातु का उपयोग इंजन के बियरिंग बनाने में होता है। रॉट रॉट फॉस ब्रॉन्ज में टीन आठ परसेंट तक होता है, फास्फोरस ज़ीरो पॉइंट थ्री परसेंट तक होता है। इसका उपयोग रॉड, वायर और पट्टी के टरबाइन, ब्लेड और स्प्रिंग में होता है। तांबा रांगा धातु, इसमें 80 प्रतिशत तक रांगा बीस बीस परसेंट तक होता है। यह कठोर होता है। इसमें वियर रेजिस्टेंस की क्षमता होती है। इसकी ढलाई सुगमता से हो सकती है। इसका उपयोग मंदिरों, चर्च, स्कूल के बेल बनाने में या घंटा बनाने में, घरेलू बर्तन बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। मैग्नीज ब्रॉन्ज, इसमें तांबा 55 से 60 परसेंट तक, जिंक 38 से 42 परसेंट, रांगा 1.5 परसेंट तथा लोहा 2 परसेंट, एल्युमिनियम 1.5 परसेंट तथा मैग्नीज 3.5 परसेंट होता है। इसमें उच्च संचारण प्रतिरोध होता है। यह कांसा फास्फोरस कांसे के अधिक सामर्थ्यवान तथा अधिक कठोर होता है। इसका उपयोग बस, बुश, फीट पंप, रॉड, जलयान, पतवार आदि के निर्माण में किया जाता है। सिलिकॉन कांसा, इसमें तांबा 96 परसेंट, सिलिकॉन तीन परसेंट तथा मैंगनीज या जिंक एक परसेंट होता है। यह एक महत्वपूर्ण एलॉय होता है। इस एलॉय से तीव्र अतृप्त रूपण में किया जाता है। इसमें उच्च सामर्थ्य होती है। इसका उपयोग वेल्डिंग, फोर्जिंग संपन्न किया जाता है। सिलिकॉन कांसे का उपयोग बॉयलर, टैंक, स्टोव आदि के एसेसरीज बनाने में यह उच्च संक्षारण प्रतिरोध तथा उच्च सामर्थ्य होती है। एल्युमिनियम कांसा, इसमें तांबा 95 परसेंट, तांबा 95 परसेंट, एल्युमिनियम 5 परसेंट, और तथा तांबा 92 परसेंट, एल्यूमिनियम आठ परसेंट क्या होता है। इसमें उच्च सामर्थ्य, उच्च संक्षारण तथा उस उच्च प्रतिरोधी की क्षमता होती है। इसका उपयोग valve, pump body, gear, pinion, cam, roller, bearing, shock absorber आदि के निर्माण में किया जाता है।